अज़ा नजर जैसे लगे किसी लाला को या किसी लाली को तो नजर कैसे ज़ाड़नी चाहिए? कोई मैया बताए ज़रा? मैं छोटा था बंदावन में पढ़ता था तो मुझे नजर लगी थी हूँ तो नहीं इस लाइक बैसे साइद लगी हो वो मैया हमें लेकर गई आश्रम के पास में रहती थी वो मैया बोली लाला तुम्हें नजर लगी है नेका आपको कैसे पता? वो ले खुस्वू से पता च अब मैं घबडाया है भगवान क्या होने बाला है? एक साथ इतनी मिर्च पहली बार देखी थी और उन्होंने खेर खिलाई तो नहीं वो मिर्च ली और हमारे सिर पे उसारते ऐसे ही बोल रही थी इनके तूटे हाथ उनके तूटे पाओ उनके तूटे यह अज़ा उस दिन मिर्च जो हाथ में थी वो जलते हुए चूले में डाली और महराज वो भस उड़ी वहां से भागे हमने का मैया आज के बाद ना नजर नजर आएगी और या ना ये नजर बाला नजर आएगा अब कभी नहीं आएंगे पाराज आज भी कभी हम उस गली से निकले ना बरनावन में तुब मैया हमसे पूछती लाला आप नजर तो नहीं लगी हमने का मैया बाद इन ते मोई लगी नाए नजर ऐसी तुमने ज़ारी है क्या सच में नजर ऐसे ज़ारना चाहिए हमारा सनातन धर्म कहता है अगर किसी बालक बालिका को नजर लगे तो ऐसे नहीं ज़ारना चाहिए ना आप देशी गाय की पूछ से सात वार उसारा करिए कितने बार सात बार हमारे बड़े महराजी तो कहा करते थे कि अगर उनकी पुस्तक में मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर किसी बालक को नजर लगे तो देशी गाय की पूछ के कहीं इस नान पूछ से ज़ारते समय कहीं पूछ के बाल अगर आपको मिलें तो वो बाल ले करके उसके तावीज बना करके बान दी जाए ये मेरा विश्वा कभी नजर नहीं लग सकती